साशिकाल बहुत प्यारे बच्चों बच्चे आज जासी लिबरलिजम दा जो सद्धा चैप्टर चाल रहे हैं उसे नूं अग्गे कॉंटीन्यू करना है पिछला मैंनों लगदा है कि तुसी अपनी अपनी कॉपीज देते कंप्लीट कर ले होएगा नाल नाल कंप्लीट करना हैं दूसरा एक्षचे पे तानों होर कहना चंदी सी की नोर्स भी पे जे जारे हैं तो अठेट सफेज देन दे ने करें इन केस किसे स्कूल दे स्टूर्डेंट स्कोल नोर्स ना पहुंच रहे हों तो आपने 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 तीस नूं बेटे तुसी कह सकते सब्सक्राइब कर सकते हैं वैसे यूट्यूब दी हर एक वीडियो सुनके तुसी अपने नोट्स बनाओ उधिवर्गी कोई रीस नहीं तौन पेपर्स विच भी बिल्कुल विडर नहीं लगेगा अधिवर्ण चैवाँगे नवा उधारबाद मौडर्न लिबरलिजम पेपर्स पॉइन्ट उफ विउ तो मैं तो अनू धूतिन गलना जरूर दसना चावांगी के जदो तो अनू क्वेश्चेन आवे उधारबाद उदारवाद्दे सिदांत ता बच्चे तुसी नमे उदारवाद्दे सिदांत लिखने हैं मैं रिपीट कर रही हैं कई वारी तो अनू पेपर चे कोश्चन आजांदा है पुरातन उदारवाद दे सिदान्त ता तुसी पुरातन उदारवाद दे सिदान्त लिखड़े हैं कई वार तो आनो क्वेश्चन आजन्द है उदारवाद दे छे सिदान्त दादा वर्नन करो ता तुसी नमे उदारवाद दे सिदान्त लिखड़े हैं पोस केनलिशन जी तुसी पुरातन उदारवादे नहीं लिख़ए। पढ़ी गल दूसरी गल पुरातन ते नमा उदारवादे विचे बहुत ज़्यादा मेल है क्योंकि उदारवाद उदारवाद ही है। काफी ज़्यादा पाइंट्स उसी देखोंगे बिलकुल सिमिलर तुसी कहोंगे कि नमे उदारवादी लोड ही क्यों पई नमे उदारवादी लोड बेटे क्यों पई के तो अनु याद होएगा कि पुरातन उदारवादियां ने मनुखनू खुल दिती और बहुत जादा खुल दे विती सुतंतरता भी एक हद तक बहुत चंगी हुंदी है पर बेलोडी सुतंतरता के मनुख दे कोई रोग टोख ही ना होवे समाज दे कोई नियम ही ना हूँन मनुख दे कोई बंदश ही ना होवे मनुखनू कोई पुछन वाडा ही ना होवे जदो असी मनुखनू बेलोडी सुतंत सरता दे दिए तो दर नतीज आकी निकल्दा है ह। हमेशाँ माड़ा निकल्दा है पुरातनुदार्वधियान एकowej topic eqline कईी सिग likes और अपना चंगा माडा सोच सकता लिख नहीं होनी चाहें अनुड सिंपल एकजांपल देन्नी है नो डाउट मनुख से आना प्राणी है मनुख तरक्षील है मनुख चंगा माड़ा सो सकदा है पर की तो अनू लगदा है कि मनुख नू बिल्कुल अजाद छाट देना चाहिदा है उन तुसी यूँ जे तो अड़े टीचर्स तो अनू क्लास विचे कहा दें कि बेटे चाहे पड़ोओं चाहे तुसी ना पड़ों चाहिए तोसी क्लास में चाहू ना ओ कंपी लओ गुलाओं बोतल है शिराव दी बोतल दे उपर लिखे हांदा है शिराब पीना सेहत के लिए हनिगा रख है ड्रिंकिंग इजूरिज्डे टूहल पर लिख्या आए के हेल्थ सब्सक्राइब करते हैं तो इस करके बेलोडी जड़ी इस तंतरता है उसने कम खराव कर देता दूज़ा तुसी पुरातन उधारवाद दा एक पॉइंट किता सी के उस सुतंतर वपार आते खुले मुकाबले दी नितीनू अपनाना चाओंदे हैं ओ मनुखनू आर्थिक अज़ादी देना चाओंदे हैं जदो पुरातन उधारवाद ने मनुखनू लोड़ तो ज़ादा आज़ादी देती आर्थिक अज़ादी जदो उन्हाने खुला मुकाबला सरकार्दी रोक्टों की खतम करती अयात निर्यात किसे तरह दा कारोबार तंदा करंदे लेई बिलकुल उतपादन वंड किसे भी चीज़ देते सरकार्दी कोई इंटरफेरंस नहीं होएगी राजदी नहीं होएगी ता उदा नतीज़ा की यह बच्चे बहुत माड़ा निकलेया संसार दे विच बहुत वड़ी मंदी 1903 दे करीब बहुत वड़ी मंदी जड़ी है डिप्रेशन जो है ओ सारे संसार नों फ सप्लाई बहुत होगी पर खरीदन वाड़े सीनी दे उदनल की होंदा है समाज विच मंदी दी हालत फैल गई अमीर बहुत अमीर होगे गरीब बहुत गरीब होने शुरू होगे शोशन होना शुरू होगे हम मनुखादा उन भी जे तुसी देखो सरकार जे बिलकुली रोक टोक बंद कर देवे आर्थी के तर्विच ता लोग हो सकता है शिराब दिया पठिया लालन नशे दे गैर कनूनी कम शुरू कर दें सो कई तरिके दे गलत कम भी मनुख करने सो एही नतीजा होया कि जदो पुरातन उदारवाद ने मिनुख नो बहुत जादा खुल देती आ तंतरता जरूरी है पर बेलोडी नहीं होनी चाहिदी राजदे कानून बहुत जादा बंदशा ना लगान पर होन जरूर मनुख नो आर्थी का जादी ता दिखती जावे पर उदी आर्थी का जादी ते सरकार दा कंट्रोल होना चाहिदा है क्यों ता जो समाज विचे जो शक्ती दा वरतारा हुंदा है इसे तरीके देनाल अमीरा ने बहुत अमीरा ने गरीबां दा शोशन शुरू कर देता सो इस सारे चीजानों रेगुलेट करंदे लई नमे उदारवाद ने जनम लेया सो पुरातन उदारवाद दे सिदांता नाल जो कमिया रह गी असन उ जदो शी नमा उदारवाद करांगे तुसी देखोंगे कि Maximum Points जड़ेने ओ पुरातन उदारवाद या उदारवाद दे नाल ही मिल दे हन पर कुछिक गल्ला ने जिदे नाल जिदे विच के पुरातन उदारवाद दे नाल लो नमा उदारवाद फर्क विच ओंदा मैसूस ह गुंदा है जो एस इस कमियान उदू प्रातन उदारबाद दियां कमियानी दूर करवर्वाद देलेई बच्चे नवे उदारबाद दा जनम होया सो हून सी करांगे नमा उदारवाद जिन्हों अपा कहमांगे समकाली उदारवाद हाँ जी बेटे सब तो पहला था इन्हों सी modern liberalism भी कहा जान्दा है दूसरी गाल पुरातन उदारवाद नो negative liberalism कहा जान्दा सी ता समकाली उदारवाद नो positive liberalism दा नाम भी देता गया है positive आदनिक उदारवाद आजे तामी बच्चे तोड़ाए ही अंसर है सेम है इस उदारवाद दा जनम तकरीबन 19 सदी तों 20 सदी दे विच काफी changes मैं तो नो दसे हैं सारी दुनिया दे विचाईयां दुनिया दे विचे पुरातन उदारवाद दी खुल दे नाल पबंदियां दी अनहों दे नाल जो नुकसान होए उस तो बाद सारा संसार विचारक ए सोचन ते मजबूर होए कि इस उदारवाद विच कुछिक changes करनियां चाहिए हैं कुछ एक लोडिन दीयां changes करनियां जरूरी हैं सो जैसी स्पोर्टर्स दी गाल करिये समर्थक एक नमबर दे विच्ट तो अनुक कॉस्चन आ जानता है ता नमे उदारवाद दे समर्थक GDH कॉल ठीक है प्रफेसर लास्की, प्रफेसर बारकर, मैकाईवर एक उसी तेन चार नाम दे सकते हो ठीक है ना GDH कॉल एक बच्चे पंजाबी दे विच्ट तुसी लिख सकते हो प्रफेसर लास्की बार-बार आएगा प्रफेसर बारकर, प्रफेसर मैकाईवर ठीक है इत उसी दे समर्थकादे नाम लिख सकते हो, जो नमे उधार वाद दा जनम है उए उन्यवी सदी दे शुरू तो बाद भीवी सदी oren मैंग्ला सधी चल रही है इसारे उन्यवी सदी तो बाद इस दा जनम होया जनम क्यों होया पुरातन उदारवाद दी कमियानू दूर करंदे लई होया उनसी गाल करांगे basic principles of modern liberalism नमे उदारवाद या समकाली उदारवाद दे सिदा या विशेशतामा पेपर्च सिदा आजवे तावी अंसर सेम है विशेशतामा आज़ान तावी अंसर सेम है confused नहीं हो जाना ठीक है जी समकाली उदारवाद आजवे आदुनिक उदारवाद आजवे सेम सेम चीज है उन पेला इदा सिदा आन्थ है मानव वाद विच विश्वाश सेम जो पराणा सिगा कि उना ने भी मनुख दे विच विश्वाश किता सो नमे उदारवादी भी मनुख दे विच विश्वाश कर दे हन ओवी मनुख नू मुख के इंदर मन दे हन ओवी मनुख नू सियाना मन दे हन तरकशील मन दे हन अते चांदे हन के मनुख जो है ए मुख के अंदर है राज दा मुख उदेश मनुख दा पला करना होना चाहिदा है ए भी हर पकतो मनुख नू सरव उत्तम अते सरव रेस्ट मन दे हन सेम टू सेम कुछ पॉइंट मैं बार बार कह रही हैं बेलकुल सेम ने कुछ पॉइंट आते दोना विच डिफरेंस पाया जाएगा सेकिंड पॉइंट इस ओपोजिशन टू ओपन कॉंपटिशन एंड फ्री ट्रेड खुले मुकाबले अते सुतंतर वपार दा वरोध जे तुसी कॉपी दे अते लिखिया है ता तुसी नोट करोंगे उना ने पुराणे उदारवादी मंदेसन के खुला मुकाबला होना चाहिएदा है वपार सुतंतर होना चाहिदा है सरकार दी कोई रोक टोक नहीं होने चाहिदी जिदा नतीजा की निकले आ के सारे संसार नूँ वड़ी मंदीदा मूँ देखना पे आ अमीर बहुत अमीर होगे गरीब बहुत गरीब होगे शोशन बहुत ज़्यादा होन लग गया ता नमे उदारवादिया ने की विचार देता के खुले मुकाबले अते सुतंतर वपार दाउना ने विरोध किता के मनुख मुकाबला कर सकता है वपार कर सकता है पर वो बे लोड यह दा नहीं होएगा राज उदे ले नियम बढ़ाएगा राज नीतियां बढ़ाएगा राज दे कानून होड़ अथे उस अनुसार ही सारा वपार किता जावेगा इधे न लकी होया कि सारी यां तकरीबन तकरीबन कंपलसरी चीज़ां देखते जिड़ियां जुरूरी सब्सक्राइब करें जिरूरी जिरूरी चीज़ां दे मुल जो है सरकार निश्चित कर दी है ओई वड़े वपार विदेशी कमपनिया दा आना या वड़े वपारां ले लाइसेंस सरकार तो मंजूर करोने पेंदे हैं ये सारा कुछ रेगुलेट करंदा अधिकार की नो दिता गया सरकार नो तो नवे उदारवादियां ने पुराणे उदारवादियां दी गल नो खारज कर दे होए ये मन्या के खुले मुकाबले अत्यसुतंतर वपार्दा विरोध होना चाहिदा है तीसरी चीज बेचे राज एक कल्यानकारी संस्था है उसी पुरातन उदारवाद किता उद्दे चसी किता सी कि ये राज एक नकली संस्था है और राज नो वदिया संस्था नहीं मन दे ओकेंदेहन कि मनुका ने अपनी लोड लेई बढ़ाई है पर एन्नी इंपॉर्टेंट संस्था नहीं है जदो की नवे उदारवादी राज नो एक कल्यानकारी वेलफेर स्टेट मन देहन कल्यानकारी मतलब ओ संस्था जिस दा काम की है मनुका दा कल्यान करना कल्यान करना म वादिकार होएगा जिसनों सी कह सकते हैं जिसकी लाठी उसकी भैंस वाड़ा कम चलेगा ओकेंदे समाज विच अन्या होएगा इसकर के नमे उधार मदी राजनू इक चंगी संस्था मन देहन इक कल्यान करी संस्था मन देहन चौथी चीज नियमित अर्थ विवस्था या आर्थिकता अर्थ विवस्था भी आ सकते हैं रेगुलेटेड एकोनमी नियमित अर्थ विवस्था नियम दे अनुसार चलनवाडी अर्थ विवस्था में जे एकोनमी पुरातन उदारवादी की केंदेशन के सुतंतर वपार होवे आयात निर्यात किसे भी तरह दे आर्थिक कमा विच सरकार दी कोई दखल अंदाजी ना होवे नवे उदारवादी की मंदेहन के नहीं जो अर्थ बवस्ता है एकॉनमी है ये नियमित होवे सरकार दे नियमा अनुसार चलाई जानी चाहिदी है सरकार रेगुलेट करे सरकार कानून बणावे सरकार नितियां बणावे सारा कुछ सरकार दे नियमा अनुसार होवे ताजो तन दी बरबरवंड होवे उतपादन वितरण वतंदरा सारी चीज्यां देवते सरकार दे नियम लगू होने चाहिदी है अगली गल, state is a social and moral institution, राजिक समाजिक अते नैतिक संस्था है पुरातन उदारवादी राजनू खतम करना चौन देहन, राजनू नगली संस्था मन देहन, ओकी केंदेसान के राजदा कोई रोल नहीं है पर नवे उदारवादीया दे राजसमंदी तुसी विचार देखो, ए राजनू कल्यानकरी संस्था मन देहन, ए राजनू एक समाजिक संस्था मन देहन, नैतिक मैने चंगे गुणावडी संस्था मन देहन ओकेंदे मनुखनू वदिया जीवन राज दे सकता है, मनुखनू चंगा नैतिक इंसान राज बना सकता है, मनुखनू एक चंगे समाज दी सिर्जना करन दी लोड राज वल्लो ही पूरी किती जा सकती है पाव केंड तो पाव है कि जो नवे उदारवादी हन ए राज नू माडी संस्था नहीं मन दे, ए राज नू एक चंगी संस्था, नैतिक संस्था, मनुखने समाजिक, नैतिक विकास लेई जरूरी, मनुखने पले लेई जरूरी, ए एक वदिया संस्था मन दे हन पुरातन अते नमे उदारवाद विच राज सबंदी की अंतर है कई वारी question दो नमबर या चार नमबर चपाधन दे है कि पुरातन अते नमे उदारवाद विच राज सबंदी की अंतर है की विचारहन ता याद रखना है पुराणे उधारवादी राज नू नकली संस्था बनावटी संस्था मन्दे सान ओकेंदे हन के राज नू मनुख दे कम्मा विच दखल नहीं देना चाहिदा मनुख नू राज दी कोई बौती लोड नहीं है जदो की नमे उधारवादी राज नू इक कल पले वाडी संस्था मन्दे हन मनुख दे समाजिक जीवन आते नैतिक जीवन नू चंगी तरीके नल रेगुलेट करन वाडी संस्था मन्दे हन पाव एहे राज दे बारे विच इना दे विचार वदिया हन अगली गाल कुद्रती अधिकारां दे से दांतदा विरोध ए अधिकार कुद्रत देंदी है में क्राया सी पॉइंट के अधिकार कुद्रत देंदी है राजदा वदे विच कोई रोल नहीं है प्रमातमावलों अधिकार मिले हन पर नमे उधारवादी इस चीज़नों नहीं मन्दे नमे उदारवादी की मंदेहन के कुदर्ती अधिकारां देसे दान्दा विरोध के अधिकार कुदरत नहीं दिन्दी हाँ जनमसी लेने हाँ पर मातमावलो जनमसी लेने हाँ पर उखेंदेहन के चाहे जीवन दा अधिकार है चाहे सुतंतरता दा अधिकार है चाहे संपती दा अधिकार है जे राज ना होवे ता इना अधिकारां दा कोई मुल नहीं है means कि जे राज है ताही अधिकार आनू बचाया जा सकदा है ताही अधिकार सब दे हो सकदे हैं for example मानलो राज ही नहीं है ता की होएगा जेड़ा शक्तिशाली व्यक्ती है अमीर व्यक्ती है ताकतवर व्यक्ती है ओ अपने अधिकार आनू इंज्वाय करेगा बाकियां दे अधिकार कोई मैना नहीं रखनगे जी में के तुसी देखो जदो अपा अजादी तो पहला जदो पारत गुलाम सी ता पारतिया नू किन्येक अधिकार मिले होई से और अंग्रेज लोग सानू अधिकार ही नहीं दिन दे सन संसार विच आज भी कई देश ने जि पुराणे उदारवादियां दी इस गलती नू भी ठीकिता उनाने केहा के पावे मनुख नू जनम प्रमातमा दिन्दा है कुद्रत वल्लो जीवन दा अधिकार है पर जीवन दे अधिकार नू भी ताहीं सुरख्यत रख्या जा सकता है जे राज दे कनून होन जे रूली न कोई भी किसे नू मार सकता है शक्ति शाली बंदा दूसरे दा खून कर सकता है जे कोई नियमी ना होन बेटे तक किये समाज विच अराजकता फैल जावेगी ते किसे दे गरीब दे कमजोर व्यक्ति दे शोशित व्यक्ति दे अधिकार नहीं रह जानगे इस करके नमे उदा वादी ने ओ काफी हद तक मनुखनू अजाद मन देहन अते मनुखनू खुला चाट देन देहन कि मनुख अपणी मनमर्जी देनाल कुछ भी कर सकता है पर जिड़े नमे उदार वादी या ओकें दे नहीं मनुख किसे भी तरिके दी हिंसा नहीं कर सकता किसे नू मारना किसे जानतों खतम कर देना, किसे देनाल गल्त करना, दंगे फसाद करने, किसे दे अधिकारानू खोलेना, गलत टंगा देनाल किसे ते अधिकार करना, नमे उदारवादी हर तरादी हिंसा दे विरुद्ध हन। जो चंगा माडा पता होवे, जो अपनी बुद्धी तो कम लेंदा होवे, जो कुझवी गलत ना करदा होवे, मनुख एक सोचन वाडा प्राणी है। बेलोडी सुतंतरता देती, मनुख दी सुतंतरता होते, कोई रोक ही नहीं लगाई। जदो की नमे उदारवादी मनुख दी सुतंतरता होते, जरूरी रोका लगानियां चौन्दे हन। बेटे, रोका अते जरूरी रोका, इनना दो चीज़ांच फरक है। रोकना अते जरूरी रोकना, उन तुसी देख देओ, कर दे विचे भी तुसी कदे नोट करो, तो अनू दो तरह दी अजादी हुंदी है। जेता तो अटे पेरेंट्स तो अनू बे लोड़ी अजादी देदें, के तुसी जिनने वज़े मर जी आओ, जिनने वज़े मर जी जाओ, कुडिया रात नू बारा बज़े तो बाद भी कर, तो बार रह सकती है। कई वार तुसी ऐस तरह दे, कपड़े पान दी, तुसी देखो कई समाज जाज जाए के कोई गर्ल्स किसे तरह दे, कपड़े भी पा सकती हैं, कुछ भी कर सकती हैं, ड्रिंक भी कर सकती हैं, जदो मनुखनों असी लोड़ तो ज़्यादा जादी देदांगे, चाहे उकार दे लही बे लोड़ी अजादी जड़ी है, वो वदिया लग दी है, पर अल्टीमेटली तुसी देखो ता बे लोड़ी अजादी तो अड़ा नुकसान ही करेगी, तो ए पुरातन उदारवादियां ने मनुखनों तरक्षील मन के खुला चड़ता, कोई रोक नी, कोई अर्थववस्ता ते कंट्रोल नी, उदे नाल की होया कि मनुख ता सिर चड़ गया, मनुख ने गल्त काम करने शुरू कर देते, अर्थववस्ता दा बुरा हाल हो गया, शक्ती शालियां ने कमजोरा नु दबाना शुरू किता, समाज विच अस्मान एना बन गया, ख्रीद नमे उदारवादी मनुख नुख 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 अपने उत्ते राज करन वाड़ेयानु चुणंद अधिकार होना है अगे है बालग मत्तादिकार देहक विच इन फेवर ओफ यूनिवर्सल एड़न्ट फ्रिचाइज के पुरातन उदारवादिया ने वी मंदे संजदो प्रतिरिदी संस्थामादी अपागाल कर देया ता उदे विच बालग मत्तादिकार बिटेश शामल होंदा है बालग मत्तादिकार दा मतलब है एक एज निश्चित कर दिती जन्दी है चाहे 18 साल होगे चाहे 14 साल होगे चाहे 21 साल होगे एक निश्चित उमर ते पॉंचन वाडे हरेक पुर्ख अते इस्त्रेनू बिना किसे पेदपाव दे वोट देन दादिकार दिता जाना चाहिदा है तो नवे उदारवादी इस चीज़ दे हक भी चान उस तो बाद है respect of descent आसेहमती दा सतकार बहुत वड़ा पॉइंट है आसेहमती देखो कई वारी होंदा है कि असी जरूरी नहीं असी हर गलते एक दुज़े देनल सेहमती होए हो सकता है किसे गलते मेरे विचार अलाग होंद तो अड़े विचार अलाग होंद असी एक दुज़े देनल सैमत ना भी होए पर सान नो औ सैमती दावी की करना पैंट चाहिदा है जिवे के डेमोक्रेसी चुन्दा है सरकार नो उपोजिशन पार्टियां दा विरोधी पार्टियां दी हर गल सुननी पेंदी है सुन गे ऊदे थे विचार करना पेंदा है आयनी होएगा किसे लीडर दे खलाव पर्दा अनमंतरी दे खलाव किसे दे खलाव जे कोई बोल दाए ता उसनों मौत दी सजा सना देती जाओए या जिवे के लोग देम उदे विच हुन्ड़ है तानशाय ऐड़ अन्दे को ताना शा अए, किंग जोन दे खलाफ कौन बल सकता है? जेडा बुलिए उन्हें मौत दी सजा दे देनी है, राजे दा राजे, जेडा बंदा राजे नारा सैमत नहीं है, राजे ने उसनों जेल बीच शुट देना है, या मौत दी सजा दे देनी है, नहीं, पर आव तो अनु अपना विरोध सुनंदी भी आदत होने चाहिदी है अगली गल के जो नवे उदार वादी हैं बच्चे एह अंतर आस्टर वाद अते अंतर आस्टरी शांती दा समर्थन करदे हैं अंतर आस्टर वाद भुंदा है सारे संसार नू प्यार करना अपने देश नू प्यार करना अपने देश नू प्यार करना बहुत जरूरी है देश पागत होना बहुत जरूरी है नंबर एक दे उते पर उदे नाल नाल संसार दा पला संसार दी शांती बारे सोचना वी बहुत जरूरी है जे कोई बंदा अपने देश दा फैदा करके बाकी दा बाकीयां दा नुकसान कर रहे है ता ये बड़ी मारी गल है कुछ देशा ने अपने फैदे दे लई गल्त किटां, गल्त दवाईयां, गल्त टेस्टिंग किट्स पेज दियां, उधे नल की है कि उना नूता मनाफा उना ने कुमालेया, पर संसार पदर दे उना दी बड़ी अलोचना होई सो नवे उधारवादी ये चौंदेहान कि मनुख अपने देश नू प्यार करे, पर उधे नाल नाल मनुख संसार नू भी प्यार करे, अते संसार दी शांती दावी की करे, समर्थन करे सु बच्चे एस पॉइंट दे नाल नाल ही मैं आनुख उधे संसार दे 9 उधारवादी सिदांत। मैं बार बार रिपीट कर रही हैं, पुरातन उदारवाद देसे दांत अते नमे उदारवाद देसे दांत बचे किया एक दुजे नाल काफी हद तक 70% मेल खांदे ने कई वर तो अनू पेपर च वेरी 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 इंपोर्टेंट क्वश्चन आंदा है नमे अते पुरातन उदारवाद विच अंतर्द सो ता अंतर्दे विच तिन पॉइंट याद रखने है नमबर एक पुरातन उदारवादी राज नू नकली संस्था मन देसान बनावटी मन देसान राज दे कानूनना नू मनुख दा विरोधी मन देसान नते राज नू खतम कर देना चौन देहन जदो की नमे उदारवादी र आज नू कल्यानकारी संस्था मन देहन समाजिक मन देहन नैतिक संस्था मन देहन नते चौन देहन के मनुख दे विकासली राजदा होना बहुत जिरूरी है ए डिफरेंस है दूज्जा डिफरेंस है गए के पुरातन उदारवादी मनुख नू खुला छट देन देहन के होवे सुतंतर वपार होवे खुला वपार होवे मनुख दे वपार उत्ते किसे तरादी सरकार वल्लो राज वल्लो कोई रोग टोग ना होवे जदों की नमे उधारवादी मंदेहन कि मनुख नू आर्थिक अजादी दित्ती जावे मनुख कारोबार कर सकदा है अपनी रोजी नहीं कर सकदा, कोई गैर कनुनी कम नहीं कर सकदा, वपार उत्ते सरकार दे नियम लगू होनगे, जरूरी वस्तुआ दी कीमता सरकार द्वारा निश्चित कितियां जानगी हैं, वड़े उद्योग, जरूरी उद्योग जो बेसिक उद्योग हन ओ सरकार दे कंट्रोल विच हो पाव सरकार दे नियम एकॉनमी नू अर्थ वबस्तानू रेगुलेट करंगे और थर्ड पॉइंट इस के पुराणे उदारवादी मंदेहन के अधिकार कुदरती हन पर मातमा वलो दिते हन कुदरत ने दिते हन राजदा अधिकारानाल कोई लेना देना नहीं है पर नमे उदारवादी मंदेहन के नहीं अधिकार जे कुदरत दिन्दी वी है ता अधिकारानू सुरक्यत अधिकारानू केवल राज ही सुरक्या दे सकदा है अधिका आरानु बचोन लेई अधिका आरानी राखी दे लेई अधिका आरानु परफुलित करन दे लेई राजदा होना बहुत ज्यादा जुरूरी है सो एक कुछिक पॉइंट हन चोथी तुसी ये चोथा पॉइंट बना सकते हों कि जो पुरातन उधारवादी हन ए मनुखनू तरक्षील मन दे हो ए मनुखनू बेलोडी सो तंतरता दिन दे हन जदो की नमे उधारवादी मनुखनू तरक्षील ता मन दे हन स्याणा ता मन दे हन परे मनुखनू बे लोडी सो तंतरता नहीं देना चौन देहन। सब्सक्राइब करना परे माड़े सिट्टे जो अनो कड़के एक नमा उदारबाद पेश किता। लाइक करो ते हो सके ता वद तो वद अपनी पढ़ाई करो बेस्ट अफ लग थैंक्यों।